तो हलो फैंट्स तो आज हम बात करने वाले टॉप फाइफ लेट्री स्कूटर्स जो आपको इंडिया में अविलेबल हैं आप इस फेस्टिवल सीजन पे इसे ले सकते हैं या फिर आप जब भी यह मन बना रहे हैं एक लेट्री स्कूटर लेने के बारे में तो आप इनकी तर अब बात करते हैं नमबर वन पे आने वाली गाड़ी के बारे में जो कि है सबसे टॉस्टेट कंपणी के तरफ से टीवियस की तरफ से लेट्री स्कूटर जिनका नाम है आईक्यू और एस्टी इन दोनों वेर्ण्स में आपको काफी अच्छी रेंज मिलेगी काफी से एक वेरिंट के बारे में चल्चा करेंगे जो कि है इस्टी इसकी जो प्राइस से वापको 1.25,000 के मिलने वाली एक शूरूम यानि की एक लाग पत्चीस अजार एक शूरूम के प्राइस में आप इसे देख सकते हैं आपको इसमें सबसेडी मिल जाएगी आपके स्टेट से इसकी मोटर के बारे में जो कि आपको 4.4 किलोवाट की मिलने वाली है इसमें आपको फासजार भी मिल जाएगा जो कि आपको आलक से लेना पड़ेगा इसमे आपको फ्रैंट में गाड़ी में आराम से तो सकते हैं, आपकोई ज्यादर प्रॉल्म नहीं आएगी, इसमें तो आपको बूडिस पलीज़ा में अछल्मेट, वं आफ साथ अरा Score से आ अच्छी इसकी demand होने वाली क्योंकि इसका शाय सारे specifications काफी रहनसे रहने वाला है यह गाड़ी का नाम है, Simple One, Simple One अभी तक इंडिया में लॉच नहीं हो पई क्योंकि इस गाड़ी को अभी तक भारत में पार्च नहीं किया गया है 1.45 लाक रुपीज एने वाला है एक्षो रूम इसमें आपको सबसेटी मिल जाएगी सभी गाड़ियों में आपको जो भी इलेट्रिक आप लेंगे इसमें आपको सबसेटी मिलेगी मिलेगी गवर्मेंट की तरफ से सिंपल बर्में आपको दो वरिंट्स देखने को मिलजाएंगे पहले तो आपको इसमें बेस मौडल मिलेगा और सेकिन पेसेक्डिए को चैसे हैं समस्मजी पारेंगे कि इसमें आपको काफी अच्छी बैटरी और काफी अच्छा रेंच आपको provide कर देगी अब बात काते नमबर थी में आने वाली गाड़ी के बारे में जो की है hero की Vida Hero की Vida Vida Brand के साथ launch होगी यानि कि Hero का एक brand होगा Vida वो electric scooter manufacture करेगा तो इसी के साथ आपको इसमें ये गाड़ी मिल जाएगी ये इंडियन मार्केट का सबसे सस्ता electric scooter होने वाला है इसकी जो price रहेगी वो 80,000 actual room की रहने वाली है इसमें जो आपको motor मिलेगी वो 3.8 kilowatt की मिलने वाली है इसमें आपको जो top speed मिलेगी वो 90 km की मिलेगी जो की काफी अच्छी है और इसमें आपको जो battery मिलेगी वो 72 watt की मिलेगी काफी अच्छी charging के साथ इसमें आपको ये battery मिलने वाली है इसमें जो आपको range मिलने वाली है अभी तक की सारे scooters में सबसे अच्छी मिलने वाली है यानि कि आपको इसमें 115 km की एक single charge में range मिलेगी जो की काफी अच्छी है काफी दूर तक आप इस गाड़ी में जा सकते हैं single charge करके इसकी जो load capacity होने वाली है यानि की वजन सहने की जो शम 75 यह दोनों ही गाड़िया हीरो की तरफ से आने वाली काफी अच्छे इलेट्रिक सूटर्स है इसमें आपको हीरो का एक अच्छा trust मिलेगा जो की हीरो काफी सालों से इंडिया में manufacturing करती है यह पेट्रोल गाड़ियों को यह आपको अब इलेट्रिक में भी देखने को मिलने तरफ से इसमें जो आपको मॉटर मिलेगी वञ किलोवेट की मिलेगी इसमें जापको टॉप स्पीड होगी वह 55 km पनेवाबर की मिल जाएगी इसमीं का इस which looks चार्ज करने में देने पड़ेंगे अब बात करते हैं इसके सेकंड के बारे में जो कि है एए 75 इसका जो प्राइस वह आपको 80,000 का मिलेगा इसी प्राइस दूपर आपको आपकी स्टेट गवर्नेंट की तरफ से जो भी सबसेडी होगी वह आपको मिल जाएगी इसमें जो मो 90 km के साथ इसमें आपको सारे basic features मिल जाते हैं अब बात करते हैं सबसे पहले नमबर में आने वाली गाड़ी के वारे में मिलेगी एक सिंगल चार्ज में इसकी जो आपको चार्जिंग की स्पीड मिलेगी वह आपको 3.4 ओवर से लेकर 4.5 ओवर तक में मिल जाएगी इसमें आपको तीन घंटे या फी चार घंटे के आज पास इसे आप फुल चार्ज करने पर आपको यह 100 km की रेंज दे देगी इसम कौन सी गाड़ी सबसे ज़्यादा पसंद है हमें कमेंट में जरूर बताए आप कौन सी गाड़ी को कंसिडर करने वाले हैं हमें यह भी जरूर बताईए आपका बहुत बहुत धन्यवाद